प्रेट ब्रेकिंग न्यूज बहरापन और कान के तमाम प्रकार के रोग अब असाध्य रोग नहीं रहे हैं सुनिने की क्षमताएं अचानक कैसे बढ़ती है ट्रीटमेंट कितनी सरलता से होती है देखें वीडियो कान में सुनेवे सब्दों को सुनके बोलने का मतलब सुनना होता है समझ गाई जो सब्द कान में नहीं सुनोगे वो कान में कभी समझ में नहीं आएगा तो कान में ये जो भागा इंस्टूमेंट है कान का पीछे वाला भाग में चेता तन्तू है और यहाँ पर मेडूला है ये मेडूला है मस्तिश्क में मेडूला का मतलब अज्यात मस्तिश्क में गईवी चीज़ों को याद करके जबाब देना तुम अंधेरे में नीन में भी जबाब दोगे तब समझेंगे कि तुम सही हो आगई बात को समझ में तो जो जो सब्द तुमें समझ में आते हैं उनी का जबाब दे पाओगी मैं नया सब्द पूछूँगा तुम नहीं दे पाओगे क्योंकि क्या होता है कि जैसे सरीर का कोई अंग खराब हो गया है तो ठीक होने के बाद में उसको फीजियो तरापी करवाते हैं वैसे ही कान की एक्सेसाइज करवाते हैं तो कान को बंद करके मैं खुला रखो मैं कूँगा हलो हलो सुनाई दे रहा है कान बंद करो और बाहर तक जाओ मैं बोलूँगा हलो तो हलो का जवाब देना और फिर बाद में दूसरे शब्द बोलू जवाब दे दो अगे तो पास है नहीं तो एक्सेसाइज करनी पड़ेगी चाओ हलो बोलो वापीस हलो बोलो पिछा जाओ तेरी कोई गर्न फ्रेंड है क्या? अच्या सुनिए नहीं तो जिसका कान सच्च्च खराब हो बंद हो गया हो उसको कभी भी जवाब दे सकता नए सबसनी बता सकता अगर नहीं बढ़ता है यह अगर बढ़ रहा है इसका मतलब इसका कान काफी ठीक है तो भी एक्सेसाइज करवानी है आपको क्या कहना है मेडम लग अगर नहीं पड़ता है इसका में अगर पर नहीं पर दो भी तो भूदा दो नहीं थोड़ा होता ही नहीं देना है तो देना है बस खाओ बेटा मजे करो आश्करों भी बहुत बढ़ बढ़ दूड़ा तो अच्छा होगा, दूसरा तो कुछ में चीए, बिच्चा सुनने लगता है। मेरा काम सुनाने का भी है और इसका परसनल्टी डेवलप्मेंट का भी है, अमने दभाईयां दी है। मैंने शर्दी का फर्मुला बताया नहीं, क्यों बताया। उकालो एक लिटर को, उटकालते उकालते हैं, एक कब बना लो और उसके बाद में उतरते समें गुड करके उसको पिलाओ। उसमें तुलसी काली मेरिज मिला सकती हो, प्रमान से, और आपको सोते समें पिलाओ। एक इबार में, दो बार में, पांच बार में ठीक हो जाएगा और उसको आपको गले में बांग के ऐसा सुलाना है कि गले में गरमास रहे और ज्यादा यदि तकलीफ रहे तो दूसरी दवाई दे देंगे धन्यवाद मुझे बहुत खुशी हुई है आपका आज की ट्रीटमेंट करके, God bless you